हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रिंकी और आप देख रहे हैं RinksChoice चैनल, एक ऐसा चैनल जिसमें मैं हर रोज़ लेकर आती हूं आपके लिए पूरे भारत में निकलने वाली नई नई सरकारी नौकरियों की जानकारी और अन्य भर्तियों की जानकारी। तो इसी तरह से आज मैं लेकर आ गई हूँ 10वीं पास लोगों के लिए सिपाही की भर्ती की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, 63 इसमें भर्तियां की जाएंगी। 63 ये पोस्ट है जिसके लिए की जा रही है 10वीं पास लोगों की भर्ती और सिपाही के पद पर इनको नियुक्त किया जाएगा। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, पूरी वीडियो में आपको मैं यही बताऊंगी कि कैसे आपको अप्लाई करना है, कैस किस तरह से अप्लाई करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अप्लाई करने का प्रोसेस पूरा क्या है। आपको सब कुछ पता चलेगा इसी वीडियो से। तो देखते रहिए ये वीडियो पूरी, ताकि मैं आपको बता सकूं कि किस तरह से आपको यह नौकरी मिलेगी। तो मैं बता दूं आपको कि जो सिपाही की भर्ती है जिसके लिए मैं बात कर रही हूँ, 10वीं पास लोग जिसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसमें 63 पोस्ट निकाली गई है। इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये इसमें आपको महीने का वेतन दिया जाएगा। ये बिल्कुल फ्रेशर भर्ती है, इसमें कहीं आपको मतलब कि कोई एक्सपीरियंस, किसी अनुभव की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल फ्रेशर भर्ती है। देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी कि BSF में निकाली गई है भर्ती। BSF अपने आप में ही एक मतलब कि उम्दा होता है ये, जिसके लिए लोगों का सपना होता है कि BSF में वो भर्ती हो जाए, BSF में नौकरी करे, देश के लिए कुछ करे। तो मैं बता दूं आपको कि स्पोर्ट्स कोटे में निकाली गई हैं ये भर्तियां, जिसमें किस किस स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स कोटे में निकाली गई। देखिए डिसिप्लिन में आप देख सकते हैं, आर्चरी में 2, aquatic swimming, diving and water polo में 5, एथलेटिक्स में 6, बास्केटबॉल में 3, बॉक्सिंग में 3, फुटबॉल में 3, जिम्नास्टिक में 2, हैंडबॉल में 2, हॉकी में 2, जूडो में 2, कबड्डी में 4, खो खो में 3, टाइक्वांडो में 4, वुशु सेंशो में 8, वॉलीबॉल में 4 और water sports kayaking, canoeing and rowing में 2, वेट लिफ्टिंग में निकाली गई हैं इसमें 4 और रेसलिंग में फ्री स्टाइल एंड ग्रीसो ग्रीको रोमन में निकाली गई हैं 4। तो टोटल मिलाकर 63 इसमें भर्तियां की जाएंगी, वैकेंसीज निकाली गई है जिसमें आपको वेतन दिया जाएगा इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये महीने तक का। तो बेहतरीन वेतन है ये शुरुआत में आपकी। एलिजिबिलिटी कंडीशन में आपको बता दूं कि अगर आपकी उम्र है 18 से 23 साल के बीच, 1 अगस्त 2018 के अनुसार अगर आपकी एज है 18 से 23 साल के बीच, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें रिलैक्सेशन भी दिया जा रहा है एज पर गवर्नमेंट ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग। एजुकेशनल है, अगर आपने सिर्फ 10वीं पास करके बैठे हैं और 18 से 23 साल के बीच आपकी उम्र है, तो ये नौकरी आप ही का इंतज़ार कर रही है। आपको कुछ सोचने की, कुछ भी मतलब कुछ भी कहीं कोई डाउट रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इस भर्ती के लिए तुरंत अप्लाई कर दीजिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैं आपको बता चुकी हूँ, सिर्फ 10वीं पास के लेवल पर इसमें आपको लिया जा रहा है। फिजिकल स्टैंडर्ड, अगर आपका BSF में जाने का सपना है तो यह सपना समझिए पूरा होने ही वाला है। फिजिकल स्टैंडर्ड इसमें देखा जाएगा, आपका हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर, चेस्ट होना चाहिए 80 सेंटीमीटर और एक्सपेंशन के साथ 5 सेंटीमीटर वेट होना चाहिए आपका हाइट के अकॉर्डिंग।
जो देखा जाएगा। मेडिकल एग्ज़ाम भी होगा इसमें, जिसमें आपकी आंखों की विजुअल एक्यूटी देखी जाएगी, अन अनकरेक्टेड विजुअल एक्यूटी देखी जाएगी, रिफ्रैक्शन, कलर विजन और रिमार्क्स इसमें आपको दिया जाएगा। तो देखिए इसमें तो किस, इसमें पूरी डिटेल दी गई है इस नोटिफिकेशन में। कांस्टेबल के लिए भर्ती निकाली गई है। तो स्पोर्ट्स की क्वालिफिकेशन इसमें आपकी क्या चाहिए? Representation of Indian team in Olympic. अगर आपने इंडियन टीम को ओलंपिक में रिप्रेजेंट किया है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट किया है तो apply कर सकते हैं। एशियन गेम्स में, जूनियर सीनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में, कॉमनवेल्थ में या वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में अगर आप apply कर सकते, कर चुके हैं, मतलब पार्टिसिपेट कर चुके हैं, या फिर एस एफ गेम्स में, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई भी मेडल जीता है जूनियर सीनियर नेशनल चैंपियनशिप में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं, या फिर आपने नेशनल गेम्स इन इंडिविजुअल में कोई जीता है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। Team events since Jan 2017 onwards, अगर आपने टीम इवेंट्स में हिस्सा लिया है जनवरी 2017 तक तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। Participation in junior senior national championship, national national games since Jan 2017 onwards, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको गोल्ड मेडल मिला है स्टेट चैंपियनशिप में सिंस जैन 2017 ऑनवर्ड्स, तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट इसमें लिया जाएगा। आपको apply करना कैसे है, देखिए द एलिजिबल एंड डिजायरस, ध्यान से सुनिए ज़रा। ये अगर आप apply करना चाहते हैं, अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो देखिए क्या है इसका पूरा process. The eligible and desirous candidates should send the application and the prescribed proforma duly typed और nearly hand written as given in annexure duly filled on in on full space paper with two self-attested passport size photograph, one duly affixed on application form. एक एप्लीकेशन फॉर्म पे चिपकी होनी चाहिए आपकी फ़ोटो, इसके साथ आपको, और दूसरी स्पेस पेपर पर दो self attested passport size photo होनी चाहिए। Application form and one the admit card at the space prescribed for the purpose and duly completed in all respect address to the commandant. आपको भेजना है इस एड्रेस पर। ये सब आपको एनेक्सर ए में दिखाऊंगी, वो एनेक्सर ए आपको निकालना होगा और पूरा भर के उसके बाद अपनी पासपोर्ट साइज फोटो फोटो कॉपी के साथ, फोटो के साथ आपको भेजना है the commandant 95 B N B S F Bhondsi post office, Bhondsi district, Gurugram, Haryana 122102। 30 दिन के अंदर भेजना है। अभी मैं आपको बता दूंगी कि इसकी लास्ट डेट क्या है। तो लास्ट डेट काफ़ी लंबी है, आप इसका apply कर सकते हैं। स्पोर्ट्स कोटे के Recruitment ये जो निकाली गई है, बता दूँ आपको कि ये सिर्फ पुरुषों के लिए है और स्पोर्ट्स कोटे के अगेंस्ट निकाली गई है ये। तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा, अगर आप एलिजिबल हैं तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म सिलेक्ट कर लिया जाएगा, एडमिट कार्ड आपको भेजा जाएगा, कॉल लेटर भेजा जाएगा। Candidates will have to undergo the following process of recruitment: checking of the testimonial, physical measurement, physical efficiency test, trial test of respective events होगा आपका applicable only for candidates who are applying under national participation category and gold medalist in state. वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जो फिर who are applying under national participation के अंडरगत अंडर में जो अप्लाई कर रहे हैं, कैटेगरी के अंडर में आते हैं जो, या फिर गोल्ड मेडलिस्ट हैं स्टेट के, स्टेट लेवल पर गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उनको ही ये इसके लिए अप्लाई करने का अधिकार है। मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। तो मैंने आपको दे रही हूँ ये BSF की वेबसाइट, जहाँ से आप ये Recruitment का BSF, BSF की वेबसाइट से पूरी डिटेल देख सकते हैं। W W W dot B S F dot nic dot in ये वेबसाइट लिंक है जहाँ से आप पूरी डिटेल देख सकते हैं। मैं आपको वेबसाइट लिंक दे रही हूँ वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, साथ ही आपको मैं लिंक दे रही हूँ इस नोटिफिकेशन का भी, जहाँ से पूरी डिटेल आप इस नोटिफिकेशन की, इस भर्ती की देख सकते हैं, पूरी जानकारी आप देख सकते हैं। और ऑफलाइन प्रोसेस है, ऑनलाइन प्रोसेस नहीं है। लास्ट डेट भी मैं आपको बता रही हूँ वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से आप लास्ट डेट भी देख सकते हैं कि लास्ट डेट कौन सी है। तो इस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए सिपाही के भर्ती है, दिखा दूं आपको, इसकी लास्ट डेट है 16 जनवरी 2019, तो काफ़ी लंबी डेट है। तो बेहतरीन भर्ती है, फ्रेशर भर्ती है, Gurgaon में निकाली गई है भर्ती। पूरे देश से आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। 16 जनवरी 2019 इसकी लास्ट डेट है, तो लास्ट डेट का इंतज़ार मत कीजिए, जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए। अभी इसी वक्त इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं और BSF में जाने का अपना सपना पूरा कीजिए। इस भर्ती के लिए, बेहतरीन भर्ती के लिए अप्लाई कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो ज़रूरतमंद लोग हैं, जिनको इसकी ज़रूरत है, जो एलिजिबल हैं, 10th पास है, जो BSF में जाना चाहते हैं, फिजिकली फिट हैं, फिजिकली इसके लिए एलिजिबल हैं, तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अपने दोस्तों में, अपने रिलेशन रिलेटिव्स में, अपने संबंधियों में इसको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक इसकी जानकारी पहुंच सके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, साथ ही साथ आप कुछ पूछना चाहें इस भर्ती के बारे में, यानी किसी भर्ती के बारे में, तो कमेंट बॉक्स में मुझसे मेंशन करके पूछ सकते हैं। मैं आपके क्वेश्चंस देने की, क्वेश्चंस के आंसर देने की सॉरी पूरी कोशिश करूंगी, पूरे जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगी। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछिए कमेंट बॉक्स में। आप किसी अन्य भर्ती के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और भर्ती के बारे में, तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई अन्य इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, कोई सुविधा या फिर कोई ऐसी स्कीम चल रही हो दिल्ली में या इंडिया में किसी भी स्टेट में, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने की पूरी कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो के नीचे जो रेड कलर का लिखा हुआ है सब्सक्राइब, उसे दबाइए, फिर बेल आइकन जो है उसे भी दबा दीजिए, ताकि भारत में जैसे ही कोई भी भर्ती निकले, कोई भी vacancy निकले, उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सकें। वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.
हो गया।